नमस्कार दोस्तों, <clears throat> मैं हूं बिट्टू कुमार और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट हम आपको इस वीडियो में देने जा रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि बिहार लोक सेवा आयोग शिक्षक भर्ती विज्ञापन संख्या 26 2023 से Nios द्वारा संचालित 18 माह सेवाकालीन यानी कि Deled प्रशिक्षण प्राप्त अभ्यर्थियों को बाहर करने के संबंध में, यानी कि जो छठा चरण सातवां चरण में ज्वाइन कर चुके हैं उनके लिए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपके जो भाई बहन हैं वो आपको बाहर करने के लिए तत्पर हो गए हैं। देख सकते हैं कि किस तरह से सचिवालय में लेटर दिया गया है, किनको किनको दिया गया है वो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। देख सकते हैं <clears throat> सेवा में श्रीमान अपर मुख्य सचिव को दिया गया है लेटर, शिक्षा विभाग बिहार सरकार पटना। श्रीमान निदेशक प्राथमिक शिक्षा को भी दिया गया है और बिहार लोक सेवा आयोग को भी ये लेटर दिया गया, यानी BPSC को भी दिया गया है। श्रीमान अध्यक्ष बिहार लोक सेवा आयोग पटना को, दोनों को दिया, सचिव को भी दिया गया है और अध्यक्ष को भी दिया गया है। यहाँ प्राइमरी को भी दिया गया, अपर मुख्य सचिव को भी दिया गया है Nios को बाहर करने के लिए। अब यहाँ पे ये बात सामने निकल के आ रही है कि जो छठा चरण के अभ्यर्थी हैं, सातवें चरण के अभ्यर्थी हैं, जो आने वाले परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थी हैं, वो क्या करें। हम लोग पहले से ही आपको कह रहे हैं कि आप सबसे पहले एक होइए, क्योंकि अभी से ही फूट बनने लगा कि हम छठे चरण के हैं, हमारा जॉब हो गया, हमें कुछ नहीं होगा। हम सातवें चरण के हैं, BPSC हो, हमारा हो गया, हमारे कुछ नहीं होगा। देखिए, जब आप दोनों से बढ़ जाइएगा तो आने वाले जो Nios शिक्षक अभ्यर्थी हैं उनका क्या होगा, वो तो अकेले पड़ जाएंगे और वो अकेले लड़ाई लड़ नहीं सकते हैं। अगर <clears throat> जो लड़ाई लड़ा जा रहा है, अगर वो NCT, MHRD और सुप्रीम कोर्ट से आगे की लड़ाई में इस सर्टिफिकेट को वैलिड करा लिया जाता है तो ना छठा चरण पे प्रभाव होगा, ना सातवां चरण पे प्रभाव होगा, ना आगे आने वाले अभ्यर्थियों पे प्रभाव होगा। लेकिन <clears throat> अगर आप टूट के रहिएगा, जिस तरह से पहले रहे हैं, फूट के रहिएगा, तो आप पे मुसीबत आ सकता है कभी भी किसी भी समय। देख सकते हैं महाशय, सबने है <clears throat> कि हम लोग BPSC TRE 1 का अभ्यर्थी हैं, जिसका विज्ञापन <clears throat> संख्या 26 2023 है, दिनांक 30/5/2023 को प्रकाशित किया गया था, जिसमें चयनित Nios 18 माह सेवाकालीन प्रशिक्षण प्राप्त अभ्यर्थियों को माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिनांक 28/11/2023 को आयोग करार दिया, जिसका SLP number तैंतीस छः सौ बावन दो हज़ार बाईस तथा SLP अड़तीस पाँच सौ संतावन दो हज़ार बाईस है को पुनः एक साथ सुनवाई करते हुए अपने आदेश दिनांक 7/11/2023 को सुरक्षित कर लिया गया, <clears throat> जिसका आदेश 28/11/2023 को माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिया गया है। अतः श्रीमान से प्रार्थना है कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेशों का अनुपालन करते हुए N I O S अठारह माह सेवाकालीन प्रशिक्षण प्राप्त अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र रद्द करते हुए रेगुलर Deled यानी कि दो वर्षीय अभ्यर्थियों को नियुक्ति करने की कृपा प्रदान की जाए। हमने पहले भी अलर्ट किया था कि जिस रेगुलर अभ्यर्थी के साथ आप काम कर रहे हैं वही अभ्यर्थी आपको धोखा देगा। आज देखिए, आज वही अभ्यर्थी आपके पीठ पीछे छुरा घोंप रहा है, यानी कि सचिवालय में लेटर दे रहा है आपको बाहर करने के लिए, और अभी भी आप फूट पे पड़े हुए हैं, यानी कि साथ देने के बजाय फूट पड़े हुए हैं कि अब हमारा कुछ नहीं होगा, रहने दो, जो आगे करना है वो लोग करेंगे। यानी कि इस तरह से अगर आप मनोबल तोड़ते हैं तो जो आगे आने वाले अभ्यर्थी हैं, क्योंकि जो एन आई से स्टूडेंट है, अब तो आप टीचर हो गए, शिक्षक हो गए, तो आपको तो कोई मतलब नहीं है, लेकिन जो स्टूडेंट है उनका क्या होगा, वो सर्टिफिकेट का क्या करेंगे। तो हम सबसे अपील करना चाहते हैं कि बस आप लोग छठा चरण, सातवां चरण और जो आने वाले आगे अभ्यर्थी हैं वो सब एक होके सुप्रीम कोर्ट में ठीक से लड़ाई लड़िए और सब एक दूसरे को सपोर्ट कीजिए। अगर आप बाहर होते हैं तो कल भी आपको कोई सपोर्ट करने वाला नहीं मिलेगा, अगर आप अभी सपोर्ट करना छोड़ देते हैं तो। देख सकते हैं ऐसा बहुत सा लेटर हम आपको दिखाएंगे जो मेरे पास पड़ा हुआ है कि किस तरह आपके पीछे धोखा हो रहा है। तो एक छोटा सा अपडेट हमने दिया दोस्तों, इस तरह का और भी कुछ अपडेट आएगा तो उस अपडेट से भी हम आपको रूबरू जरूर कराएंगे। तो फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।